Hey guys welcome back. So आज की वीडियो में हम fundamental analysis करेंगे blur token का। ये न्यूली लॉन्च कॉइन है, यानी इसी साल लॉन्च हुआ था। बेसिकली token जनरेशन इवेंट हुआ था, उस टाइम पे एक मेजर एयर ड्रॉप दिया गया था, काफी ज्यादा उस टाइम पे न्यूज में रहा था। लगभग वैलेंटाइन डे के दिन ही ये सारा इवेंट हुआ था। चौदह पंद्रह तारीख को अगर आप फरवरी में इस साल काफी ज्यादा ट्रेंडिंग पे रहा था, लेकिन उसके बाद हम देख रहे हैं कि एक डाउन साइड ही इसमें आती जा रही है, ठीक है ना। अब कंटिन्यूसली आप देखोगे जो प्राइस है वो करेक्ट करता जा रहा है। सो क्या एक अच्छा इन्वेस्टमेंट ऑप्शन हो सकता है, कैसे वर्क करता है, इसके फीचर्स भी देखेंगे, टोकोनॉमिक्स, टीवीएल भी देखेंगे, कंपैरिजन भी करेंगे, यानी कंप्लीट डिटेल स्टडी करने के बाद we will conclude इसको आपको बाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। स्टार्ट करते वीडियो। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, आप बेल आइकन भी प्रेस कर दो ताकि आपकी कोई भी अपडेट मिस ना हो। Blur token as of now point three two two four dollar पर ट्रेड कर रहा है। ये एक ये एक E R C twenty token है, यानी इथेरियम के नेटवर्क पे बना है। और एज ऑफ now इसकी जो मार्केट कैप है two forty two point one million dollar की है। फुली डायल्यूटेड मार्केट कैप दिखा रहा है nine sixty five point five million dollar, because काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस है इसकी टोटल सप्लाई और सर्कुलेटिंग सप्लाई में। इनिशियली काफ़ी कम सर्कुलेशन में थी, uh, जो पहला एयर ड्रॉप का राउंड हुआ था उसमें काफ़ी ज़्यादा एकदम से सर्कुलेशन में आई, काफ़ी ज़्यादा ऑप्टिमिज्म बिल्डअप हुआ और same day most of the user ने इसको डंप कर दिया। एंड इसी वजह से हमें एक ऐसा इवेंट देखने को मिला था कि ये सेम डे ये पाँच डॉलर पर ट्रेड कर रहा था और उसी दिन करेक्ट होकर फिर एक डॉलर पे जाकर ट्रेड करने लगा था और वहां से फर्दर करेक्ट होते होते आज की डेट में पॉइंट थ्री टू डॉलर की रेंज में ट्रेड कर रहा है और ये फिर भी करेक्ट होगा। जिस कंक्लूसिव वे में बता रहा हूँ आपको, आगे जब वीडियो देखोगे तो अपने आप ही क्लैरिटी आ जाएगी क्यों फर्दर करेक्ट होगा। ट्रेडिंग वॉल्यूम इस पर अच्छी खासी आ रही है because multiple exchange पे ऑलरेडी अवेलेबल हो चुका है। बाइनेंस पे नहीं है, बट बाइनेंस के अलावा आप देखोगे जो अदर मेजर एक्सचेंजेज हैं टीयर वन के, उन पर ऑलमोस्ट ये सारे एक्सचेंज पर अवेलेबल है। कॉइन बेस पे है, क्यू कॉइन पे है, गेट आईओ पे है, एम ई एक्स सी पे है। सो आपके पास प्लेंटी ऑफ ऑप्शंस होंगे इन केस अगर आप बाई करने का कंसिडर करना चाहो। उसके अलावा और भी एक बड़ी लंबी लिस्ट है, इसमें आप देखोगे there several exchanges जहां पे ऑलरेडी लिस्ट हो चुका है। इन केस अगर बाई करना हो तो, वैसे बाई करना चाहिए नहीं, ये हम लास्ट में वैसे भी कंक्लूड करेंगे। So this is the website for Blur token. यहाँ पे uh, आपको बेसिक डिटेल ज़्यादा नहीं मिलेगी because uh, काफ़ी uh, मतलब अच्छी तरीके से उन्होंने डिटेल डिटेल अवेलेबल नहीं कराई। अगर आपको डिटेल फाइंड करनी है तो बहुत ज़्यादा मशक्कत करनी पड़ेगी। सो, यहाँ पे आप basically N F Ts buy and sell कर सकते हो, जिसको इंसेंटिवाइज भी करते हैं एंड रिवॉर्ड भी देते हैं उस पर्टिकुलर एक्टिविटी के लिए। वैसे बहुत सारे एक्सचेंज सॉरी मार्केट प्लेसेज है जिनकी ये अप्रोच रहती है और इनकी भी इस तरह के अप्रोच है, ठीक है। सो, अगर आप यहाँ पे इनिशियली सेक्शन देखोगे, यहाँ पे कलेक्शंस, आप डिफरेंट डिफरेंट कलेक्शन चेकआउट कर सकते हो। You can manage your portfolio also. Activity section है, एयर ड्रॉप सेक्शन, इन तीनों सेक्शन को एसेस करने के लिए आपको बेसिकली आपका वॉलेट कनेक्ट करना पड़ेगा if you want to access it. वैसे उसमें आ, उनको उस आ, इस पोर्शन को एक्सेस करके कोई मेजर इन्फॉर्मेशन नहीं मिलेगी जो हमें इन्वेस्टर वाले पर्सपेक्टिव से अगर देखें तो कुछ ज़्यादा हेल्प आउट करे, तो हम इतना ज़्यादा उसमें डिटेल में नहीं जा रहे हैं, ठीक है। If you want to check out you can check out the N F T collection also. अब इसकी जब आप डॉक वाले सेक्शन में जाकर, वैसे वेबसाइट पर कोई डायरेक्ट लिंक नहीं दिया, आप अलग से गूगल सर्च कर लोगे तो आपको ब्लर फाउंडेशन का ये पेपर मिल जाएगा, जहाँ पे इन्होंने अपना विजन और आगे जो सर्टेन इनके प्रोडक्ट है उनकी एक डिटेल भी इसमें इंक्लूड कर दी है। सो इनिशियली आप देखोगे ओवरव्यू के बाद गवर्नेंस क्या है, कैसे गवर्न होगा, मतलब ये पूरा प्रोजेक्ट उस तरह के बेसिक डिटेल से भरा हुआ है, तो उसमें हम नहीं जा रहे हैं further because we all know how जो प्रोजेक्ट है वो कैसे डिसेंट्रलाइज वे में गवर्न होते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंटली हमारे लिए जो इंटरेस्टिंग पार्ट रहेगा वो टोकोनॉमिक्स, लेकिन उससे भी पहले हम थोड़ा सा देख लेते हैं एक जो प्रोजेक्ट है ब्लेंड। ब्लेंड इन इसका व्हाइट पेपर भी अवेलेबल है और ब्लेंड में एक्चुअली क्या है इन शॉर्ट अगर आपको बता दूं, क्योंकि एनएफटी मार्केट प्लेस है तो ब्लेंड क्या फैसिलिटी प्रोवाइड करता है, आप एनएफटी को एज ए कोलेटरल आप रख सकते हो और उसके बदले आप आ, आ, जो मनी है वो बोरो कर सकते हो, ठीक है। सो लेंडिंग प्लेटफॉर्म है और जिसमें एनएफटी को एज ए कोलेटरल रखा जाता है। That is quite good because generally क्या होता है जब लोग एनएफटी बाई कर लेते हैं तो फिर उसका कोई यूज नहीं होता, आइदर वो, वो शोकेस कर सकते हैं या फिर रीसेल करें उसको, कोई दूसरा उनको बायर मिल जाए तो उसकी हमें वैल्यू मिलती है, अदरवाइज जब तक आप होल्ड करो तो आप एक्चुअली में उसका कुछ फिर यूज नहीं कर पाते हो, ठीक है। हालांकि ये डिजिटल ओनरशिप रिप्रेजेंट करता है, बट स्टिल अगर फाइनेंशियल पर्सपेक्टिव में देखा जाए तो आप उसका कुछ ज़्यादा रीयूज नहीं कर पाते हो। ये जो प्लेटफॉर्म है ये क्या करता है, वहाँ पर आप अपनी एनएफटी के मिनिमम वैल्यू एक थ्रेशोल्ड डिसाइड कर लेंगे, उस पर आप क्या कर सकते हो, उसको वहाँ पे एज ए कोलेटरल सबमिट कर सकते हो और उसके बाद आप वहाँ से बोरो कर सकते हो असेट, और जब आप रिटर्न कर दोगे असेट आपकी एनएफटी आपको मिल जाएगी। उसके सर्टेन फॉर्मूलाज रखें, ठीक है, कि कैसे वो मिनिमम थ्रेशोल्ड कंसिडर करेंगे, कैसे आ, जो मतलब आ, जो आ, आपको फंड अलॉट करेंगे उसका रेशियो क्या रहेगा, इस तरह के बेसिक डिटेल। अब ना ही हमें एनएफटी बाई करके वहाँ पे स्टिक करनी है, हमें सिर्फ इन्वेस्टर पर्सपेक्टिव से डिसाइड करना है कि हमारे लिए एक अच्छा इन्वेस्टमेंट ऑप्शन होगा या नहीं होगा। तो इसके रिलेटेड एक कंपैरिजन डाटा हम बाद में देख लेंगे, वहां से हमें फर्दर क्लैरिटी इसके बारे में आ जाएगी, ठीक है। अगर आप चेकआउट करना चाहो तो ब्लेंड का डायरेक्ट जो व्हाइट पेपर वो भी अवेलेबल है, उसमें एक इंटरेस्टिंग सेक्शन आपको दिखेगा, that is इसमें जो गवर्निंग के लिए कंसिडरेशंस रखी गई हैं, यानी जो blur token है उसका ही यूज होगा उसमें uh, जो भी फीस या फिर बोरोइंग करने के लिए इन इन सारे एक्टिविटीज के लिए। So that will create another use case for the blur token, और ब्लर की गवर्नेंस से ही उसमें भी जो भी चेंजेस होंगे वो डिसाइड किए जाएंगे। इसका ऑडिट भी हुआ है, डी डॉब ने इसका ऑडिट किया है, जिसमें उसने एक रिपोर्ट जारी की है। ये रिपोर्ट जारी की है 20 जनवरी 2023 को, जिसमें उसने सारे इसकी एक्टिविटीज़ को यानी इसके कॉन्ट्रैक्ट्स को और पूरी तरीके से ऑडिट किया है और लगभग सब में क्लीन चिट दे दी है। Because अगर आप कंक्लूजन देखोगे यहाँ पे पहले तो उन्होंने यहाँ पे बता दिया कौन से कौन से उनके कैटेगरीज हैं। For example critical issue, high issue, मतलब इस तरह से एक मतलब रेंज डिसाइन कर देते हैं वो कि अगर मतलब मीडियम में कोई लो है इस तरीके से, तो कोई क्रिटिकल सिविरिटी नहीं, कोई हाई सिविरिटी नहीं, कोई मीडियम सिविरिटी नहीं, इस तरह से। और कुछ इन्होंने रिकॉग्नाइज भी की थी जिनको रिजॉल्व कर दिया गया। इनका आप आगे देखोगे जैसे आ, कोई एक आ, जो भी फॉल्ट है वो रिकॉग्नाइज किया तो उसको बाद में आप स्टेटस देखोगे तो वो रिजॉल्व हो चुका है। So that is also fine. अब मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट रहेगा इसका token मिक्स। Token मिक्स अगर आप देखोगे तो एज ऑफ now supply काफी कम सर्कुलेशन में है। तीन बिलियन की जो टोटल सप्लाई है उसमें से 750 मिलियन अभी सर्कुलेशन में, that is also after the airdrop. Airdrop से पहले तो और भी कम थी, ठीक है। और एयर ड्रॉप में मेनली ज़्यादातर लोगों ने उसको इमीडिएटली डंप कर दिया गया, तो जो भी अर्ली जो कंट्रीब्यूटर्स थे उसके इकोसिस्टम में उनको ही वो एयर ड्रॉप मिला था। अब यहाँ पे एक आप लाइन फाइंड करोगे जब आप इसमें टोकनोमिक्स पढ़ोगे, मुझे काफ़ी एब्जर्ड लगी because kind of like मजाक जैसा ही है, ठीक है। मजाक इन द सेंस इन्होंने क्या बोला है, जैसे फॉर एग्जांपल यानी 51% इन्होंने कम्युनिटी के लिए ब्लर है वो अलॉट कर दिए, यानी 1.53 बिलियन कम्युनिटी के लिए। कम्युनिटी का मतलब है सूनर और लेटर रिवॉर्ड्स के थ्रू, कम्युनिटी एक्टिविटीज के थ्रू, एयर ड्रॉप्स के थ्रू वो कम्युनिटी को ही मिलेंगे, ठीक है। 29% इन्होंने रखा है past and future core contributors with with four year vesting, चार साल की वेस्टिंग शेड्यूल रख दिया इन्होंने और 29% सप्लाई उसके लिए रख दी उन्होंने। 19% रखी है इन्वेस्टर्स के लिए, चार साल की वेस्टिंग रखी है। 1% to advisors with four to five year vesting, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज की सेखी बघार रहे हैं, मतलब सेखी बघारना इन द सेंस हम बड़ा चढ़ा के बोल रहे हैं। यहाँ पे बोला you will notice that Blur follows a similar schedule जैसा यूनी में यानी यूनिस्वैप में, with additional cliffs and longer vesting for advisors. यानी ये बोल रहे हैं कि हमारा जो वेस्टिंग मतलब जो शेड्यूल है यानी इसका अनलॉक होने का यूनिस्वैप जैसा ही है, काफी सिमिलर है, लेकिन हमने एडिशनल क्लिफ्स और ज्यादा लंबा वेस्टिंग शेड्यूल रखा है एडवाइजर्स के लिए। और एडवाइजर्स के लिए सप्लाई कितनी अलॉट की है, one percent. How does it even matter, आप उसको एक दिन में सर्कुलेशन में ले आओ क्या फर्क पड़ेगा, ठीक है। जहां के आप देखोगे इक्यावन परसेंट यानी फिफ्टी वन परसेंट कम्युनिटी के लिए रखी है, मेजर प्राइस डाइल्यूशन तो वहां से होगा ना। 29% जो आपने past and future core contributors के लिए रखी है, बेशक उसमें फोर ईयर वेस्टिंग शेड्यूल है, तो मेजर कंट्रीब्यूशन से वहां हो रहा है। वन परसेंट से क्या ही फर्क पड़ेगा, आप चार साल के लिए रखो, एक साल के लिए रखो, छह महीने के लिए रख दो और आज के आज ही रिलीज कर दो, ठीक है। सो ये काइंड ऑफ एब्जर्ड लाइन मुझे लगी, और मैं ये नहीं कह रहा कि इन्होंने इक्यावन परसेंट कम्युनिटी को रख के कोई गलती कर दी है, बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि कम्युनिटी को एंगेजमेंट मतलब बेसिकली अब जितनी ज़्यादा बड़ी कम्युनिटी होगी, जितना ज़्यादा लोग इसको ट्राई आउट करेंगे, उतना ही ज़्यादा इसके लिए बेनिफिशियल रहेगा। लेकिन uh, जब मार्केट जो मार्केट कैप में अप्रिसिएशन नहीं दिखाएगा और token सर्कुलेशन में आएंगे तो बस प्राइस डाइल्यूशन होगा। ओवरऑल अगर देखा जाए तो प्रोजेक्ट में प्रोजेक्ट के लिए तो फायदेमंद ही है लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से, बट सिर्फ कहने का मतलब है जो जिस चीज़ का मैटर नहीं करता उस चीज़ को आप इतना ज़्यादा सेखी बघार के क्यों डिटेल में लिख रहे हो इसमें, ठीक है।
इसके बाद कम्युनिटी की ट्रेजरी के बारे में उन्होंने डिटेल दी है और कौन से कौन मतलब ईयर वन में इतने, ईयर टू में और ईयर थ्री में, ईयर फोर में इस तरह से डिटेल दी है, ठीक है। अब ये सारी डिटेल हम इंडिविजुअली देखेंगे, इससे बढ़िया हमें यहाँ पे चार्ट ऑलरेडी इन्होंने दे दिया है। तो यहाँ से हम लगभग एस्टिमेट कर लेंगे कि हमारा जो टाइम पीरियड है, अगर हम इसको जैसे लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव के लिए प्लान भी करते हैं होल्ड करना, लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव तो आप मिनिमम बुल रन तक तो होल्ड करोगे, ठीक है। बुल रन आप एक्सपेक्ट कर सकते हो लगभग अभी से अप्रोक्सीमेट आप इसको समझ लो एक साल बाद। अब एक साल बाद बोलने का रीजन ये है कि जैसे बुल रन से पहले एक प्री मतलब प्री रैली भी हमें दिख जाएगी ऑप्टिमिज्म वाली, और उसके बाद मेनली हाल्विंग के बाद हमें एक अच्छा खासा बुल रन का सिनेरियो एक्सपेक्टेड है। सो, आप अभी से एक साल अगर कंसीडर करके चलो, अभी जुलाई चल रही है तो आप लगभग यहाँ पे कंसीडर कर सकते हो, अब या मई और अगस्त के बीच में यहाँ पे लगभग कंसीडर कर लो, मतलब अगस्त के बिल्कुल पास में, तो आप इस पे देखोगे तो लगभग आप ऐसा समझ लो 1.75 बिलियन सप्लाई उस टाइम पे सर्कुलेशन में होगी। इस फिगर को अच्छी तरह याद रखना, 1.75 बिलियन उस टाइम पे सर्कुलेटिंग सप्लाई होगी अमंग ऑल द कैटेगरी. अब जो अलग अलग है जैसे कम्युनिटी है, ठीक है, अब जो आप येलो में डार्क येलो में जो एरिया देख रहे हो ये कम्युनिटी की वजह से, तो मेनली उसकी वजह से सप्लाई आएगी। उसके बाद फिर कंट्रीब्यूटर्स की तरफ से इन्वेस्टर्स एंड एडवाइजर की सप्लाई रिलेटिवली कम है अगर आप कम्युनिटी और कंट्रीब्यूटर्स की सप्लाई से रिलीज होने वाली सप्लाई को देखोगे तो, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट फैक्ट फैक्ट पे, इसकी चेक करते हैं टीवीएल। सो टीवीएल का जब चार्ट ओपन करोगे डीफाई लामा पे आपको इसकी टीवीएल दिख जाएगी, वहां पर ट्रैक हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ये एरो लगा के दिया है, लगभग वही टाइम है चौदह और पंद्रह फरवरी। सो उस टाइम पे जब इसका token launch हुआ था तो उसके बाद एक अच्छा खासा हमें जो टीवीएल में अप्रिसिएशन देखने को मिला। Within one month we have seen जहाँ पे जो इसकी टीवीएल है वो लगभग एक सौ सैंतालीस मिलियन डॉलर तक पहुंच गई थी, ठीक है। उसके बाद अप्स एंड डाउन हमें देखे, एज ऑफ now भी लगभग वही है, ओके ओके कंडीशन में है। ओके ओके मतलब इस प्रोजेक्ट के हिसाब से बता रहा हूँ, वैसे अदर प्रोजेक्ट के हिसाब से कंपेयर करोगे तो उस हिसाब से कहीं बेहतर है, ठीक है। तो 145.79 मिलियन है एज ऑफ now. And बीच में हमने एक बार पीक देखी जब मई में इन्होंने वर्जन टू लाइव किया था, जिसकी डिटेल हम अब नेक्स्ट देखने वाले हैं। तो उस टाइम पे इसकी जो टीवीएल पीक पे पहुंच गई थी 173.87 मिलियन डॉलर पे, but still it is good. इन्होंने क्या किया था, सॉरी जुलाई फाइव में एक डिटेल पोस्ट डाल के ये मेंशन किया था कि ब्लर का जो वर्जन टू है वो इन्होंने लाइव किया था। मई में एक्चुअली क्या किया था इन्होंने, वो जो ब्लेंड जो जिनका प्रोजेक्ट है जिसमें ब्लर का ही काफी ज्यादा यूज हो रहा है उसको लाइव किया था। सो, इसमें वर्जन टू में बेसिकली अगर आप देखोगे तो कुछ चेंजेस इन्होंने किए थे जो बड़े दो अपडेट थे, ठीक है ना, ट्रेड बिडिंग और उसके साथ मोस्ट इंपॉर्टेंट आप 50% लेस फीस के साथ आप वहां पे ट्रेड कर सकते हो। Whatever the activity want to do in this ecosystem, आपको पहले जितनी फीस देनी पड़ती थी उससे आधी ही देनी पड़ेगी, दैट इज गुड. अब इसमें और भी डिटेल है, अब ये पूरा थ्रेड है, आप चाहो तो इसका डिटेल थ्रेड पढ़ सकते हो। उन्होंने कंपेरिजन भी दिखाया between version one and version two, but conclusion मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है, जो मेजर चेंज है वो फीस में है एंड ट्रेड बिडिंग में है।
अब एक डिटेल कंपैरिजन कर लेते हैं, ठीक है। एनएफटी मार्केट प्लेस है तो अगर लीड में देखा जाए इथीरियम के नेटवर्क पे जो एनएफटी मार्केट प्लेस है, इथीरियम के नेटवर्क पे in the sense mostly Ethereum के नेटवर्क पे ही उसमें वॉल्यूम हमें दिखती है, जो भी एक्टिविटी होती है वो है ओपन सी, ठीक है। तो ओपन सी को इंक्लूड करके और ओपन सी को एक्सक्लूड करके एक सी लॉन्च ने एक डिटेल रिपोर्ट जारी की है, ड्यून डॉट कॉम पे आपको ये मिल जाएगी। तो ये काफी इंटरेस्टिंग है, इसको मैं आपको एक बार डिटेल में जो मेजर फैक्ट है यानी इंपॉर्टेंट फैक्ट है उनको दिखा दे रहा हूँ, ठीक है। ये आप वॉल्यूम देख रहे हो, ये उन्होंने डिटेल वॉल्यूम ब्लर जो ब्लर की है 90 डेज की इथीरियम में कितनी आ रही है वो दिखाई यहाँ पे। और इसमें आप देखोगे पीक टाइम पे तो 30,205 इथीरियम की भी वॉल्यूम एक दिन आई है, ठीक है। तो that was the peak time और वो रहा है 27 जून को। नेक्स्ट सेल्स कितने हुए 90 डेज में उसका चार्ट भी दिया है, और उसके बाद यूनिक यूजर्स कितने आए 90 डेज में उसका चार्ट भी दिया है। हम थोड़ा सा कंपेरेटिव स्टडी देखेंगे। देखो ओपन सी के कंपैरिजन में तो बहुत कम है, ठीक है ना, बहुत ही आ, मतलब बाकी सारे प्रोजेक्ट एक तरफ और ओपन सी एक तरफ, ठीक है। बट स्टिल ब्लर बढ़िया कर रहा है compare to other NFT market places. जैसे ये जो आप चार्ट देख रहे हो इसमें कितने यूनिक यूजर्स आए इस प्लेटफॉर्म पे, ये आपको चार्ट दिख रहा है। इसमें एक्स टू वाई टू भी इंक्लूड किया है, ब्लर है, कुछ अदर एनएफटी मार्केट प्लेस भी है, लुक्स रेयर है, GEM dot X dot X Y Z है एंड ओपन सी है। आपको जो मेजर पोर्शन है ब्लू कलर में दिख रहा है वो दिख रहा है ओपन सी का। उसके बाद जो आपको येलो में दिख रहा है वो है आपको ब्लर का। तो रिलेटिवली अगर देखा जाए तो ब्लर, ब्लर बढ़िया परफॉर्म कर रहा है, because बाकी आप देखोगे अदर में जो ब्लैक वाला सेक्शन दिख रहा है उसमें सारे अदर्स हैं, तो अदर्स में मतलब सारे के कंपेरिजन में ब्लर में बढ़िया हमें अप्रिसिएशन देखने को मिल रहा है, ज़्यादा यूजर्स आ रहे हैं इसमें यूनिक यूजर्स अगर देखा जाए। और वो बेसिकली किसकी वजह से, because of potential airdrop also, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, और सर्टेन अदर फीचर्स ऑल्सो जो बेहतर फीचर ब्लर अवेलेबल करा रहा है, ठीक है। यहाँ पे आपको दिखेगा, दिखेगा परसेंटेज यूनिक यूजर्स, तो कितने हैं लास्ट 90 डेज में अगर देखा जाए तो वो परसेंटेज वाइज भी यहाँ पे शो किया है। दूसरा हम डेटा देखते हैं सेल्स काउंट, कितनी सेल्स हो रही है प्लेटफॉर्म से, ठीक है। अगेन ये भी कंपैरिजन है open sea, GEM, looks rare, others को सारे को इंक्लूड कर दिया कैटेगरी ब्लैक में, एंड ब्लर को एंड एक्स टू वाई टू को, तो ब्लर यहाँ पे भी बढ़िया परफॉर्म करते हुए दिख रहा है। एंड कई कई दिन आपको दिखेगा कि जहाँ पे ओपन सी के बराबर भी इसने परफॉर्मेंस दी है, यानी उतना ही सेल उसके प्लेटफॉर्म से हुई है जितना ओपन सी के से हुई है। अगर आप इसमें देखोगे जहाँ पे वॉल्यूम कितनी आ रही है तो वो भी आप देखोगे यहाँ पे तो इवन ओपन सी के कंपेरिजन में कई कई बार इसने आउट परफॉर्म किया है, ठीक है। अब थोड़ा सा कंपेरिजन देखते हैं इसका, जहां पे ओपन सी को एक्सक्लूड कर दिया गया है, ठीक है। एक्सक्लूड इन द सेंस अब पता है वो लीड पे है, पता है पहले से एस्टेब्लिश्ड है, उसके अलावा जितने में अगर उनमें देखा जाए तो हर केस में आप ब्लर को बेहतर पाओगे इसमें, ठीक है। सो यहाँ पे जैसे आप देखोगे येलो वाला हर जगह येलो वाला ब्लर का ही शो किया गया। ब्लर है, उसके बाद एक्स टू वाई टू है, अदर्स को भी इंक्लूड किया है, looks rare gem dot X Y Z. तो आप देखोगे ब्लर आपको ऑलमोस्ट ईच डे बेहतर परफॉर्म करते हुए दिखेगा, चाहे आप unique users wise percentage wise देखो, चाहे आप सेल्स का काउंट देख लो या फिर आप वॉल्यूम देख लो, आपको हर कैटेगरी में जो ब्लर है वो बेहतर परफॉर्म करते हुए दिखेगा। So we can not deny this fact के अगर पीयर कंपेरिजन में देखा जाए तो ब्लर बढ़िया कर रहा है, और टीवीएल वाइज देखा जाए तो स्टिल it is better, मतलब दूसरे के कंपेरिजन में देखा जाए। एकमात्र इसकी प्रॉब्लम है वो है tokenomics. Tokenomics in the sense जो सप्लाई अभी सर्कुलेशन में आएगी, अगर अभी आप देखोगे तो 750 मिलियन सर्कुलेशन में, 751 मिलियन सर्कुलेशन में है, ठीक है ना। इसकी डबल से भी ज्यादा हो जाएगी एक साल के अंदर, तो ये बहुत ज्यादा हैवी इन्फ्लेशन है, ठीक है ना, डबल से ज्यादा, क्योंकि अभी 751 मिलियन और उसके बाद 1 बिलियन अभी लगभग सप्लाई और ऐड हो जाएगी सर्कुलेशन में in the course of one year, तो यानी एक साल में एक बिलियन ऐड होना बहुत बड़ा फिगर है। तो इसका प्राइस फर्दर डाइल्यूट होगा फॉर श्योर। अब जैसे इनिशियली आप देखोगे जिस दिन आ, मैंने आप बताया था आपको, जिस दिन आया था तो उस टाइम पे पांच डॉलर पर ट्रेड कर रहा था, followed by the dump same day ये फिर एक डॉलर पर आके ट्रेड करने लगा था, because most of the person जिन्होंने जिन्हें वो ड्रॉप मिला एयर ड्रॉप, उन्होंने उसी टाइम पे इसको डंप कर दिया था, and that was the good decision also, अगर उन्होंने डंप कर दिया, because उसके बाद तो फिर इसने लैग ही किया है। अब उसके जो मार्केट कैप देखोगे उस दिन तो 1.8 मिलियन बिलियन डॉलर की मार्केट कैप अचीव की थी, बट वो एक वॉलेटाइल जस्ट एक पीक थी जो जिसमें अगर एक्चुअली में देखा जाए तो इतनी ज़्यादा इसको अप्रिसिएशन फिर मिली नहीं थी। दोबारा आप देखोगे इसके बाद 500 मिलियन डॉलर की मार्केट कैप पीक कर पाया था। इसका मतलब 500 मिलियन डॉलर की मार्केट कैप हम कंसिडर करके चलेंगे एज एन पीक, ठीक है ना, जो एक डे की वॉलेटिलिटी को वॉलेटिलिटी को हम डेटा में कंसिडर नहीं करेंगे, ठीक है। सो मैक्स टू मैक्स अगर जाने का देखेगा तो दो बिलियन डॉलर की मार्केट कैप इसके लिए फिजिबल रहेगी, अगर इवन अभी के हिसाब से, अभी के सिनेरियो के हिसाब से, और अगर सिनेरियो चेंज होता है तो ये चेंज भी चेंज हो जाती है। ध्यान रखना, एक किसी कॉइन का fundamental तीन महीने में काफ़ी हद तक चेंज हो जाता है और तीन महीने के बाद हमें दोबारा रिविजिट करने की ज़रूरत होती है किसी भी कॉइन को उस टाइम की सिचुएशन के अकॉर्डिंग उसका analysis करने के लिए, ठीक है। अगर मान लो एक मेजर जो कैटलिस्ट फैक्टर रहेगा अमेजन के एनएफटी मार्केट प्लेस जो लेके आ रहा है वो उसकी उसमें उसकी एंट्री हो जाती है इसमें, तो definitely all the projects related to NFTs जो भी होंगे उनमें एक अच्छा खासा ऑप्टिमिज्म हम एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं। We have witness the same जब फेसबुक ने मेटावर्स में एंट्री ली, uh, उस दैट वाज द टाइम जब हमने द सैंडबॉक्स एंड माना की एक पीक देखी थी जहां पर उन्होंने दस दस बिलियन डॉलर की मार्केट कैप अचीव की थी, but that was for a short period of time. उसके बाद फिर उन्होंने काफ़ी ज़्यादा करेक्शन भी लिया है एंड एज ऑफ now काफ़ी ज़्यादा बॉटम आउट है।
सो सिमिलर हम इसमें एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं। अगर कैटालिस्ट ऐड हुआ कोई तो इवन और भी आउट परफॉर्म कर सकता है। बट ओवरऑल अगर देखा जाए तो जो टोकोनॉमिक्स वाला मतलब सिनेरियो है कि एक बिलियन मतलब एक बिलियन टोकन्स का सर्कुलेशन में आना विच इज़ मोर देन जो इसकी सप्लाई है उसका डबल से भी ज़्यादा है, तो ये आपके लिए इन्वेस्ट करने के लिए एक अच्छा ऑप्शन नहीं है। आप अगर इसमें इन्वेस्ट करो, इनकेस अगर डिसाइड भी करो तो जितना लेट करोगे उतना ही आपके लिए बेहतर होगा और हम इसके प्राइस में फर्दर डाइल्यूशन डेफिनेटली विटनेस करेंगे अगर कोई मेजर चेंज नहीं होता है, क्योंकि बाय नेचर इनहेरेंटली ऐसा हो जाएगा, क्योंकि अगर मार्केट कैप में अप्रिसिएशन दिख नहीं रहा है, token सर्कुलेशन में आते जाएंगे तो डेफिनेटली प्राइस में हमें डाइल्यूशन दिखेगा। आई होप सो आपको इसका अराउंड काफी ज़्यादा क्लैरिटी आ गई होगी। स्टिल uh, अगर आपको कोई डाउट रहता है you may comment below, I try to answer it if I find the time. Thanks for watching the video.